Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा और बहुत ही इजी knitting पैटर्न। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, जेंट्स हाफ sweater, फुल sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफलर में डाल सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो फ्रेंड, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो टेन के मल्टीपल से होंगे, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा रखने होंगे। और ये जो डिज़ाइन है टोटल टेन रो का डिज़ाइन है।
And friends, if you want to learn this pattern in English language, then please subscribe my another English channel and link is in description box. Please go on and click on the channel and don't forget to like, share and subscribe my another channel for more videos. So let's start.
ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने 22 Fande लिए हैं, 20 Fande 10 के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू Fande एक्स्ट्रा लिए हैं एस स्टिच के लिए। और नीचे से बेस देने के लिए टू रो उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर धागा आगे करेंगे, एट Fande उल्टे बना लेंगे। One two three four five six seven eight, धागा पीछे एक फंदा सीधा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, एट Fande उल्टे, टू फोर सिक्स एट, एक फंदा सीधा बनाया। ये हमारा टेन फंदों का पैटर्न है। काउंट करेंगे one two three four five six seven eight nine ten. ये देखिए फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा पीछे रखेंगे और एक फंदा सीधा बनाएंगे। वन, एट Fande उल्टे, one two three four five six seven eight, एक फंदा सीधा ऐसे सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है। सेकंड रो रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। हर बार इसकी रॉन्ग साइड हम उल्टे उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे।
एस स्टिच भी उल्टा ही बनाएंगे। थर्ड रो राइट साइड। अब देखिए एस स्टिच स्लिप करेंगे, हम दो फंदे लेंगे और इसको राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे। ये देखिए इन दो फंदों का हम राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, यानी कि इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। बैक लूप से पीछे का फंदा आगे लेकर आएंगे और फ्रंट लूप से आगे वाला फंदा पीछे लेकर जाएंगे। दो फंदे सीधे बना लेंगे, वन टू, धागा आगे, सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five six, धागा पीछे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, इसको इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पीछे के फंदा आगे की साइड से आगे लेकर जाएंगे और आगे वाला फंदा पीछे की साइड से पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधा बना लेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए और सीधा बुना, वन टू, फिर सिक्स फंदे उल्टे बनाए, टू फोर सिक्स, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। ये देखिए दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, चाहे आप इसको उतार कर ट्विस्ट कर लीजिए, चाहे आप ऐसे भी कर सकते हैं। पहले हम बैक लूप से सेकंड फंदा सीधा बनाएंगे, फिर फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे। ये देखिए धागा आगे करेंगे, सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five six. अब दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, पहले फ्रंट लूप से सेकंड फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से ही फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे, एस स्टिच भी सीधा ही बना लेंगे। फोर्थ रो रॉन्ग साइड, फिर से इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे।
Row five right side. As stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, फिर से दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे इस तरफ को, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा सीधा बनाएंगे, फिर फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बना लेंगे। धागा आगे करेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, इस, इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, पहले सेकंड फंदा सीधा बुनेंगे, फिर फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे, एक फंदा सीधा बुन लेंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने एक फंदा सीधा बुना, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू, फिर फोर फंदे उल्टे, टू फोर, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू, एक फंदा सीधा बनाया। फिर से इस पैटर्न को बार बार रिपीट करेंगे। तो देखिए धागा पीछे रखेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से पहले सेकंड फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बना लेंगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, पहले सेकंड फंदा सीधा बुनेंगे, फिर फर्स्ट फंदा फ्रंट लूप से सीधा बना लेंगे, फिर एक फंदा सीधा ऐसे सीधा बना लेंगे। सिक्स रॉ रॉन्ग साइड, फिर से इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। सेवेंथ रॉ राइट साइड, ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, अब दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, इस तरफ को बैक लूप से सेकंड फंदा सीधा बुनेंगे, फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे, धागा आगे दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे। ये देखिए इस तरफ को पहले सेकंड फंदा फ्रंट लूप से सीधा, फिर फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे बुने, वन टू, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए और सीधे बनाए, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू, दो फंदे सीधे बनाए, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे। पहले सेकंड फंदा सीधा, फिर फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे। पहले फ्रंट लूप से फर्स्ट सेकंड फंदा सीधा, फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे। दो फंदे सीधे, वन टू, एस टी सीधा बना लेंगे। सेवन्थ रो कंप्लीट हो गई है। एट्थ रो रॉन्ग साइड, इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। नाइन्थ रो राइट साइड। अब देखिए एस टी स्लिप करेंगे, स्टार्टिंग के तीन फंदे सीधे बना लेंगे। वन टू थ्री, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे। बैक लूप से पहले सेकंड फंदा सीधा, फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बुन लेंगे। फिर दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से सेकंड फंदा सीधा, फ्रंट लूप से ही फर्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने तीन फंदे सीधे बनाए, वन टू थ्री, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट किए और सीधे बुने, वन टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से सेकंड फंदा सीधा, फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे। अब दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे, फ्रंट लूप से सेकंड फंदा सीधा, फिर फर्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे फ्रंट लूप से। तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, एस टी सीधा बना लेंगे। रो टेन रॉन्ग साइड, फिर से इस सारी रो को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए रॉ टेन कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए कैसे करेंगे। First row right side as it slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। एक फंदा सीधा बना लेंगे, धागा आगे एट फंदे उल्टे, one two three four five six seven eight, एक फंदा सीधा। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा पीछे रखेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे एट फंदे उल्टे, one two three four five six seven eight, एक फंदा सीधा, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी वन टू टेन रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater full sweater में, बच्चों के sweater में, कैप में, मफलर में डाल सकती हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को like share and subscribe करना मत भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friend for watching.